हेलो फ्रेंड्स आप सभी का स्वागत है मेरी यूट्यूब चैनल लर्न एवरिटिंग में दोस्तों आज मैं आपके लिए क्लास 6 की स्टोरी हाउ दर डॉग फाउंड हिंसेल्फ ए न्यू मास्टर की कहानी लेकर आई हूँ इस कहानी को मैं आपको पूरा हिंदी में एक्स्प्लेइन करूंगी तो चलिए जानते हैं इस कहानी के बारे में एक समय की बात है कुट्टे भेडियों की तरह ही जंगल में रहा करते थे और उस समय वे अपनी खुट की मालिक थे एक दिन उन सारे कुट्टों में से एक ऐसी कुट्टे ने जन में लिया जो सभी कुट्टों से बहुत ज़्यादा अलग था उसकी सोच और कुत्तों से बहुत ज़्यादा अलग थी, वह यह सोचता था कि शिकार की खोच के लिए उधर-उधर घुमने की बजाए और दूसरे जानौर से डणने की बजाए सबसे अच्छा ये रहेगा कि वह किसी ताकतवर मास्टर की सर्विस करे इसी सोच के साथ कुत्ता जंगल की ओर जाता है, सबसे पहले वह भीडिये को देखता है, कुत्ता मनी मन सोचता है कि भीडिया सबसे खतरनाग जानवर है और सातिसा सबसे शक्तिसाली जानवर है, तो क्यो ना मैं उसी के नौकरी करूँ, तो इसके लिए वह भीडिये के पास जाता है भीडिया उससे पूछता है कहां जा रही हूं इस पर कुट्टा उसे जवाब देता है कि वो नौकरी की तलाश में है इसके बाद कुट्टा भीडिया से पूछता है कि क्या वह उसका मालिक बनना चाहेगा तो इस पर भीडिया राजी हो जाता है और उसे अपने सेव भीडिया बोला यहां एक भालू है जंगल में छुप जाओ नहीं तो भालू हम दोनों को मार डालेगा इसके बाद कुत्ते को इस हकीकत का पता चलता है कि भीडिये से कहीं शक्तिसाली और ताकतवर जानवर भालू है तो क्यों न मैं भालू की नौकरी करूं क्यों न मैं भालू के पास जाओं तो यही सोचकर कुत्ता भालू से मिलने के लिए जाता है भालू उसे अपना वफदार समझ कर उसे अपना सेवक बना लेता है और इसके बाद दोनों शिकार के लिए निकल जाते हैं तभी इन्हें जंगल में गायों का जुन्ड दिखा, ये सोसते हैं कि क्यों न गाय का शिकार किया जाए? लेकिन तभी सारी गाय डर कर भागने लगी, भालू भी डर कर जंगल में छुपने लगा, ये देखकर कुट्टे को बहुत अचमबा हुआ कि भालू को किस से डर लगत इसके बाद भालू कुत्ते को बताता है कि यहाँ शेर है और यहाँ सबसे शक्तिसाली और ताकतवर जानवर है मैं भी इससे बहुत डरता हूँ इसके बाद कुत्ता भालू को छोड़कर शेर के पास जाता है और उसका सेवक बन जाता है दोनों को काम करते हुए काफी दिन ब और कसकर जमीन पर पाओं पटकता है और पीछे जाने लगता है कुट्टा पूछता है क्या हुआ शेर शेर उसे बताता है सामने से एक मनुष्य आ रहा है वापस चलो नहीं तो हम किसी परिशानी में फर्स जाएंगे इसके बाद कुट्टा सोचता है कि मैं तो शेर को सबसे ज्यादा ताकत पर प्राणी समस्ता था लेकिन यहां तो सबसे ज्यादा ताकत पर मनुष्य है तब से मनुष्य और कुट्टा एक साथ साथ है और कुट्टा मनुष्य का सबसे वफादार जानवर है तो दोस्तों यह कहानी यहीं पर समात होती है मैं आशा करती हूँ कि के लिए आप मेरी चैनल के साथ जुड़ी रहिए धन्यवाद